हेलो गाइस, तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने नोटिफिकेशन बार का Active Colour Kaise Chang कर सकते हैं। जैसे मैं अपना नोटिफिकेशन बार ओपन करता हूं, ओपन करने के बाद यहाँ पे डाटा ओपन करता हूँ तो इसका कलर जो है वो ब्लू कलर का है। लेकिन अगर जो मैं इसको यहाँ से चेंज करना चाहता हूँ तो यहाँ से मैं बैक चले जाऊँगा। यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है Active Colour, तो इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको बहुत से कलर मिल जाएगा। तो यहाँ से हम रेड सेलेक्ट कर लेते हैं और अप्लाई कर देंगे नीचे से। अप्लाई करने के बाद अपना नोटिफिकेशन बार ओपन करता है तो यहाँ पे देख सकते हैं जो Active Colour है वो रेड हो गया है। अपना वाईफाई ओपन करते हैं तो वाईफाई ओपन करेंगे यहाँ से, तो इसका भी कलर जो है वो रेड है। तो यहाँ से चलिए मैं ब्लूटूथ ओपन करता हूँ, इसका भी कलर जो है रेड हो गया है। तो आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि आप भी कोई भी कलर कैसे चेंज कर सकते हैं। तो चलिए गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसी टेक से रिलेटेड वीडियो इस चैनल पर आपको मिलती रहेगी। तो चलिए गाइस, वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइस, इसके लिए आपको एक एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। या इसका नाम मैं आपको लास्ट में बता दूंगा, आप इसको प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो गाइस, इस ऐप्स को हम यहाँ से ओपन करते हैं, थोड़ा यहाँ पे वेट कर लेते हैं। ओपन करने के बाद नीचे की साइड में आपको दिख रहा है और ट्राई लिमिटेड वर्जन, तो इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ऊपर की साइड में आपको ऑप्शन मिल जाता है डबल सिम का, तो इस पर आपको क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद यहाँ पे येलो कर देंगे तो ये इनेबल हो जाएगा। दूसरे नंबर पे आपको मिल जाता है एसेबिलिटी, तो इसको भी यहाँ से इनेबल कर देना है। तो इस पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह इंटरफेस ओपन होगा। तो हम यहाँ से थोड़ा नीचे जाएंगे। यहाँ नीचे जाने के बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है वन साइड का, तो यहाँ पे वन साइड पे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद इसको भी यहाँ से हम इनेबल कर देंगे। फिर यहाँ से हम ओके कर देंगे। फिर यहाँ से हम चले जाएंगे बाइक। बाइक जाने के बाद जो नोटिफिकेशन दिख रहा है इसको भी यहाँ से इनेबल करेंगे। तो यहाँ पे आप भी आपको ऑप्शन मिल जाएगा वन साइड का, तो यहाँ पे भी चेकअप करके यहाँ से आपको टिक लगा देना है इस पर भी। तो यहाँ से हम इसको क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ से नीचे से येलो कर देंगे। येलो करने के बाद एप्लीकेशन फिर से ओपन होगा। तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है कलर का, तो यहाँ पे हम कलर पे क्लिक करेंगे। तो गाइस, यहाँ से थोड़ा नीचे जाएंगे। तो नीचे जाने के बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है Active Colour, तो इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको कलर मिल जाएगा। तो यहाँ से कलर हम सिलेक्ट कर लेते हैं रेड, जो कलर आपको रखना है वो सिलेक्ट कर लीजिए। फिर यहाँ से आपको अप्लाई पे क्लिक कर देना है। अप्लाई पे क्लिक करने के बाद नोटिफिकेशन बार अपना ओपन करेंगे। तो यहाँ पे जो चीज़ आप एक्टिव करेंगे उसका कलर रेड हो जाएगा। तो गाइस, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना। मिलते हैं आपको अगली वीडियो में, तब तक धन्यवाद।